नमस्कार सभी को, मेरा नाम अनुज है। I hope आप सभी अच्छे होंगे और अपनी पढ़ाई ढंग से कर रहे होंगे। तो ये वोकेबलरी का सेशन टू है और इससे पहले मैंने आपको एक सेशन दिया है जो कि आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आया है। धन्यवाद। आप लोगों ने काफ़ी मुझे इनिशिएटिव दिया है कि मैं सेकंड सेशन आपको दूँ, तो इसलिए मैं आप, आपके लिए सेकंड सेशन लेकर आया हूँ। तो हमने फर्स्ट सेशन में जो वोकेबलरी याद की थी वो हमने ट्रिक से याद की थी। ट्रिक से यानी कि हमने उसे रिलेट करके, मतलब अपनी जो सामान्य चीज़ें हैं रिलेट करके उसे याद किया था। देखिए आपको थोड़ी बहुत आवाज़ें आ सकती हैं सुबह जब मंदिर में भजन चलते हैं, क्योंकि जो रिकॉर्डिंग है वो सुबह सुबह हो रही है, तो इसलिए उसे थोड़ा सा एडजस्ट कर लीजिएगा, ठीक है। तो हमने जो वो जो किया था, हमने वर्ड्स जो किए थे हमने ट्रिक के साथ किए थे, है ना। तो चलिए आज भी हम वैसे ही ट्रिक के साथ कुछ वर्ड्स करेंगे, दस वर्ड्स करेंगे और उसके बाद वैसे ही अपना रिविज़न भी करेंगे। आप पर्टिकुलर एक कॉपी बना के रखिए, क्योंकि ये जितने भी वर्ड हैं सारे इंपॉर्टेंट हैं। क्योंकि कल भी देखिए, कल भी मैंने, मैं बच्चों के कमेंट्स पढ़ रहा था, वो खुद ही, मुझे खुद नहीं पता था, वो बता रहे थे कि कम से कम उसमें दो या तीन वर्ड कम से कम जो थे आए हुए थे पिछली बार, जो कि पिछली बार यानी कि इसी वाले एयरफोर्स वाले अटैम्प्ट में जो कि पूछे हुए वर्ड थे पिछली बार वाले। तो देखिए अब दो तीन वर्ड एकदम से ही ऐसे निकल के आ रहे हैं, तो आप समझ सकते हैं कि वर्ड जो है कितने इंपॉर्टेंट होंगे वो। तो चलिए चलते हैं, स्टार्ट करते हैं सेशन को बिना देरी किए। तो आज का हमारा पहला वर्ड है इन्फ्यूरिएट। इन्फ्यूरिएट मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है गुस्सा, गुस्सा दिलाना, एंग्रेज, है ना। एंग्रेज भी इसका वर्ड होता है एक। और कुछ बच्चे कह रहे थे कि सर ये वाला तो याद हो जाता है वर्ड, ये वाला, पर लेकिन ये वाला कैसे होगा? देखिए ये वाला भी होगा, क्योंकि ऐसे जो मतलब ये किस लिए लिखा है मैंने, जिससे कि आप इसके साथ एक सिनोनियम लिख लो। क्योंकि देखिए चीज़ों को आप हिंदी तो मतलब जैसे आप इंग्लिश पढ़ रहे हो तो इंग्लिश की आप हिंदी बना के याद करेंगे, उससे अच्छा है कि आप हिंदी तो याद करो ही करो, उसके साथ एक वर्ड और याद कर लो। इससे क्या है कि आपकी सिनोनियम पावर एक साथ बढ़ती रहती है, ठीक है। तो वो भी, इन्हें भी मैं इनकी भी ट्रिक बनवा के एक साथ करवाऊंगा, जैसे इन वर्ड्स को करवा रहा हूँ। तो इन्फ्यूरिएट मतलब क्या होता है? इन्फ्यूरिएट मतलब होता है गुस्सा दिलाना। अब इसमें देखिए, इसमें क्या आ रहा है, इसमें आ रहा है फेरी, ठीक है, इसमें फेरी आ रहा है। और जो अब एक चीज़ बताइए आप, मतलब ये नॉर्मल चीज़ से मैं आपको रिलेट कराता हूँ कि मान लिया आपके उसमें कोई फेरी वाला आता है या फिर सब्जी वगैरह बेचने वाला आता है, तो उस कंडीशन में क्या होता है कि अगर आप उससे ज़्यादा मतलब बार्गेनिंग करने लगो, कहो कि भाई साहब इतना दे दो, उतना दे दो, इतने में लगा दो, इतने में लगा दो, तो उसे क्या आ जाएगा, गुस्सा आ जाएगा। तो मतलब आप ना आ, मतलब फेरी वालों को इन्फ्यूरिएट मत करो, यानी उनसे बार्गेनिंग करके ज़्यादा उन्हें इन्फ्यूरिएट मत करो। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। तो इन्फ्यूरिएट मतलब क्या होता है? इन्फ्यूरिएट मतलब होता है गुस्सा दिलाना, एंग्रेज, ठीक है। तो चलिए चल चलते हैं अगले वर्ड की तरफ। अगला वर्ड है हमारा बेनीवोलेंट। वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में आपसे पूछा जाता है काफ़ी, और काफ़ी बार आया हुआ है। तो बेनीवोलेंट मतलब क्या होता है? बेनीवोलेंट मतलब होता है काइंड, एक तरीके से हम परोपकारी की सेंस में इसे हम यूज़ करते हैं, ठीक है।
आ, तो देखिए इसकी ट्रिक क्या होगी, इसका जो लिंक वर्ड है, लिंक वर्ड होगा इसका एक तो वॉयलिन होगा, नहीं सबसे पहले होगा वैन और उसके बाद वॉयलिन। कैसे? तो देखिए जो वॉयलिन वाला है ना, ये वैन के ऊपर बैठा है और क्या बजा रहा है, वॉयलिन बजा रहा है, ठीक है। तो जो परोपकारी लोग हैं वैन के ऊपर बैठकर क्या बजाते हैं, वॉयलिन बजाते हैं। आप इतना ध्यान रखिएगा, ठीक है। देखिए जैसे ट्रिक में लिखा है वैन के ऊपर वॉयलिन बजाने वाला बेनिवोलेंट है, यानी कि बेनिवोलेंट मतलब परोपकारी है, ठीक है, काइंड है, ठीक है। तो बेनिवोलेंट मतलब क्या हो जाएगा, परोपकारी, काइंड। I hope आपको समझ में आ गया होगा। चलिए चलते हैं अगले वर्ड की तरफ। अगला वर्ड हमारा कॉन्फिस्केट। कॉन्फिस्केट मतलब क्या होता है, रिमूव करना या फिर किसी चीज़ को जब्त कर लेना। तो अब देखिए इसमें हमारा आ, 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 मतलब लिंक वर्ड क्या होगा, इसमें हमारा लिंक वर्ड होगा कैट, ठीक है। इसमें हमारा लिंक वर्ड होगा कोन और कैट। देखिए जैसे कि आप वर्ड में देख रहे होंगे क्या है ये, कोन और कैट, ठीक है, इसमें ये वर्ड में आया हुआ है, तो यही हमारा लिंक वर्ड होगा। तो अब देखिए, अब समझते हैं वर्ड को कि कौन सी कैट को क्या कर रहे हैं, कौन सी कैट को कॉन्फिस्केट कर रहे हैं, यानी जब्त कर रहे हैं, है ना। देखिए फॉर एग्जांपल आप एक तरीके से रिलेट कीजिए कि कोई बिल्ली है, है ना, आ जाती है बार बार आपका मतलब दूध वगैरह बखेर मतलब बखेर के चली जाती है, ठीक है। तो उससे क्या है, बड़ी परेशानी हो रही है आपको। तो आपने कहा कि अब भाई इस कैट को तो हम जब्त करें, मतलब जब्त करके रहेंगे इसे, मतलब इसे तो हम कैद करके रहेंगे। तो फिर आ, आपकी मम्मी ने पूछा आपसे कि भाई कौन सी कैट को कॉन्फिस्केट कर रहे हो, कोई मतलब अच्छी वाली कैट को कॉन्फिस्केट कॉन्फिस्केट मत कर लेना, उसी वाली कैट को कॉन्फिस्केट करना जो हमारा नुकसान कर रही है ना। तो इसी तरह से आप स्टोरी बनाइए और अपने माइंड में रिलेट कीजिए, ठीक है। तो कॉन्फिस्केट मतलब क्या होगा, किसी चीज़ को जब्त करना या रिमूव करना, ठीक है। I hope आप समझ गए होंगे। अगला वर्ड है हमारा सोमबर। सोमबर मतलब क्या होता है, सोमबर मतलब होता है सैड या निराशजनक हम कह सकते हैं। तो अब आप देखिए आ, मतलब जब संडे होता है, जैसे कि अभी लास्ट टाइम संडे गया है, तो संडे को हम लोगों को कितनी खुशी होती है कि भाई आज तो आज का दिन है तो अपना दिन है, मतलब आज तो आराम से सोएंगे, लेट उठेंगे। पर लेकिन संडे के बाद जब हमारा सोमवार आता है तो हमें कितना दुख होता है, मतलब यार आप जल्दी उठना पड़ेगा, सारी चीज़ें टाइम टेबल शेड्यूल वाइज करनी पड़ेंगी, तो मतलब सैड हो जाते हैं हम, निराशजनक चीज़ हो जाती हैं चीज़ें सारी। तो उसी से हमारा वर्ड रिलेट किया है कि सोमवार को हम क्या हो जाते हैं, सोमवार रहते हैं, यानी कि बड़ा दिमाग ख़राब से रहता है क्योंकि हमने एक दिन आराम किया, then उसके बाद फिर हमें पूरी चीज़ शेड्यूल वाइज करनी होती है। तो इसलिए सोमवार मतलब क्या होगा, सैड, निराशजनक हो जाना, ठीक है। I hope आपको समझ में आ गया होगा। चलिए चलते हैं अगले वर्ड की तरफ। सोमवार का मतलब निराशजनक। देखिए अब क्या होता है कि एक वर्ड के कई मीनिंग होते हैं। कई मीनिंग क्या मतलब कि अब जब जब भी आपसे एग्जाम में पूछेगा तो एग्जाम में उसका आपसे एग्जैक्ट मीनिंग कभी नहीं पूछता। एग्जाम में आपसे उसका पीछे का पूछेगा नियरेस्ट मीनिंग, यानी उसके आसपास का मीनिंग। अब जैसे सोमवार का मतलब सैड भी होता है, एक तरीके से हम सीरियसनेस में भी इसे यूज़ करते हैं, ठीक है। तो मतलब आपसे सिनोनियम, तो सिनोनियम मतलब क्या होता है, उसका नियरेस्ट मीनिंग यानी आसपास का जो मीनिंग होगा वो होता है सिनोनियम, ठीक है। चलिए चलते हैं अगले वर्ड की तरफ। अगला वर्ड हमारा रेमनेंट्स। रेमनेंट्स मतलब क्या होता है कि अवशेष होता है। रेमनेंट्स मतलब क्या होता है, लेफ्ट ओवर पार्ट, यानी कि अवशेष।
अब इसमें हमारा क्या है, लिंक वर्ड क्या होगा, इसमें हमारा लिंक वर्ड होगा राम, ठीक है। तो अब क्या नाम है, अब जो अयोध्या मंदिर है वहाँ पे हमारे राम जी के क्या मिले हैं, रेमनेंट्स मिले हैं, यानी कि अवशेष मिले हैं। तभी तो हमने जाना कि वहाँ पे पहले राम जी का मतलब राज्य हुआ करता था, तो हमें राम जी के क्या मिले हैं अयोध्या में, रेमनेंट्स मिले हैं। तो ट्रिक क्या होगी इसकी, remnants of Ram and Ramayan, है ना। जैसे कि आप ये देख रहे हैं, ये जो है रामायण का ये जो ये हनुमान जी का जो गदा था ये मिला था, तो राम, राम जी के क्या मिले हैं, रेमनेंट्स मिले हैं, अवशेष मिले हैं, ठीक है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। चलिए चलते हैं अगले वर्ड की तरफ। अगला वर्ड है हमारा फ्लूटर। फ्लूटर मतलब क्या होता है, फ्लूटर मतलब होता है कांपना, फ्लरी, ठीक है। अब समझिए, अब इसमें हमारा लिंक वर्ड क्या होगा, इसमें लिंक वर्ड होगा हमारा फ्लू। फ्लू तो जब आपको बुखार हो जाता है या कोई फ्लू हो जाता है तो उसमें क्या होता है भाई, सीधी सी बात है ठंड लगती है ज़्यादातर, तो ठंड लगती है, ठंड में आप कांपेंगे, तो जब आप कांपेंगे तो कांपने से क्या होगा, आप फ्लूटर होंगे, तो सीधी सी बात है रिलेट हो गया ना, तो कांपना है ना। तो अब इसकी ट्रिक देखिए, फ्लू से क्या कर रहे हैं, फ्लूटर कर रहा है, यानी फ्लू हो गया और बुखार भी हो गया उसे, तो अब क्या कर रहा है, फ्लूटर कर रहा है, यानी कि वो कांप रहा है, ठीक है। तो फ्लूटर मतलब क्या हो जाएगा, फ्लूटर मतलब हो जाएगा फ्लरी करना, कांपना। आई होप आप समझ गए होंगे। चलिए चलते हैं अगले वर्ड की तरफ। अगला है हमारा वर्ड कंटेम्पलेशन। कंटेम्पलेशन मतलब क्या होता है, ऑब्जर्वेशन करना, किसी चीज़ पर चिंतन करना, ठीक है। तो इसकी हमारी ट्रिक क्या होगी, अब इसमें सबसे पहले मतलब इसमें हमारा लिंक वर्ड क्या होगा, लिंक वर्ड होगा टेम्पल। अब एक चीज़ बताइए, जो चिंतन वगैरह होता है, ये सारी चीज़ें पूजा वगैरह होती है, चिंतन होता है, वो कहाँ पर होता है, टेम्पल में होता है, ठीक है। कहाँ पे होता है, टेम्पल में होता है। तो इसमें हमारा लिंक वर्ड टेम्पल ही होगा। तो क्या है इसकी ट्रिक, टेम्पल में हो रहा है कंटेम्पलेशन, ठीक है। अब ये देखें यहाँ पर ये टेम्पल में क्या कर रहे हैं, कंटेम्पलेशन कर रहे हैं, ठीक है। आई होप आप समझ गए होंगे। टेम्पल में क्या कर रहे हैं, कंटेम्पलेशन कर रहे हैं, चिंतन कर रहे हैं, ऑब्जर्वेशन कर रहे हैं, ठीक है। चलिए चलते हैं अगले वर्ड की तरफ। अगला हमारा वर्ड ट्रोमा। ट्रोमा तो सभी को पता होगा, है ना। ट्रोमा मतलब होता है आघात हो जाना, एकदम से कोई झटका लग जाना, सेंस में ट्रोमा होता है। फिर भी हम इसे ट्रिक से याद करेंगे क्योंकि इंपॉर्टेंट वर्ड है। तो ट्रोमा मतलब क्या होता है, ट्रोमा मतलब कि अब जैसे आप जब दिल्ली से गुजर रहे थे, ठीक है, तो आपने देखा, आप, आपने जब वहाँ पे यमुना देखी, और यमुना इतनी, इतनी मतलब इतनी हालत ख़राब हो रखी है इस टाइम पे यमुना की, इतना मतलब उसमें पोल्यूशन हो रखा है कि आपको भाई ट्रोमा ही लग गया यमुना को देख के कि यार मतलब इतनी गंदी कैसे हो सकती है यमुना, इतना इतना पोल्यूशन कैसे मानव जो है फैला सकता है। तो यमुना को देखकर आपको क्या लग गया, डर्टी यमुना को देखकर क्या लग गया, ट्रोमा लग गया, आपको क्या लग गया, आघात लग गया, आप अपसेट हो गए बहुत ज़्यादा, है ना। तो चलिए चलते हैं अगले वर्ड की तरफ। अगला वर्ड होगा हमारा प्रोलिफरेट। प्रो, प्रोलिफरेट मतलब क्या होता है, किसी चीज़ को मल्टीप्लाई कर देना, प्रचुर मात्रा में उत्पन्न करना होता है प्रोलिफरेट। तो इसे कैसे याद करेंगे हम, तो इसमें इसे हम किस चीज़ से याद करेंगे, इसे हम याद करेंगे प्रॉफिट से। इसमें हमारा लिंक वर्ड क्या होगा, प्रॉफिट, ठीक है। तो अब हमने प्रॉफिट को क्या किया, प्रॉफिट को प्रोलिफरेट कर दो, यानी कि मल्टीप्लाई कर दो, प्रचुर मात्रा में उसे उत्पन्न कर दो, है ना। तो प्रॉफिट को क्या कर दो, प्रोलिफरेट कर दो। आई होप आपको समझ में आ गया होगा, आसान सी ट्रिक थी।
चलिए चलते हैं अगले वर्ड की तरफ। अगला वर्ड हमारा स्कॉर्न। स्कॉर्न मतलब क्या होता है? कंटेम्प्ट करना, किसी का तिरस्कार करना, है ना। तो अब इसकी, इसकी हमारी ट्रिक क्या होगी? स्कोर्न, इसकी हमारी ट्रिक होगी कॉर्न, यानी कि कॉर्न जो आइसक्रीम, आइसक्रीम जो होती है उससे हम इसे रिलेट करेंगे। तो I scorn, I scorn eating corn, यानी कि मैं तिरस्कार करता हूँ कॉर्न खाने का, कि मैं बिल्कुल नहीं खाऊंगा, बड़ी ख़राब चीज़ है, है ना। तो मैं तिरस्कार करता हूँ किस चीज़ का? कॉर्न खाने का, है ना। तो स्कोर्न मतलब क्या हो जाएगा? स्कोर्न मतलब हो जाएगा किसी चीज़ का तिरस्कार करना। I hope आप समझ गए होंगे। चलिए चलते हैं अगले वर्ड की तरफ। अगला वर्ड है, आ, अब हमारे वर्ड्स खत्म हो चुके हैं, सॉरी, मैं मतलब फ्लो फ्लो में अगले वर्ड अगले वर्ड, है ना। तो दस वर्ड हमारे कंप्लीट हो चुके हैं। तो अब इसमें हम करेंगे रिवीजन, और ये दस के दस वर्ड होंगे, और रिवीजन में आपको दस के दस वर्ड याद आने चाहिए। अगर आपने वीडियो को बहुत ज़्यादा ध्यान से देखा, टू एक्स पे मत देखा करो वीडियो, क्योंकि ये जो है इसमें थोड़ा सा आपको दिमाग लगाना होता है। देखिए पंद्रह मिनट हैं, दस पंद्रह मिनट में आपको दस वर्ड याद हो जा रहे हैं, तो इसमें कोई मतलब ख़राब बात थोड़ी है कुछ। तो आप पंद्रह मिनट दे दीजिए बस अपना दस वर्ड याद करने में। वैसे भी तो आप याद करेंगे, मतलब याद करने बैठेंगे और फिर वो आपको याद भी नहीं होंगे, है ना। तो आप वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए, क्योंकि आप बताइए अपने दोस्तों को जिन्हें, क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्हें वोकेबलरी में प्रॉब्लम होती है, वोकेबलरी उन्हें याद नहीं होती है, तो उन लोगों तक इस वीडियो को शेयर कीजिए जिससे कि वो वीडियो, वोकेबलरी वो भी आसानी से याद कर पाएँ, ठीक है। तो स्कॉन, तो स्कॉन हमने कैसे याद किया था? स्कॉन हमने याद किया था कौन से, कॉर्न मतलब यानी कि जो आइसक्रीम होती है। तो मैंने क्या कहा था कि भाई मैं तो तिरस्कार करता हूँ किस चीज़ का खाने का, कॉर्न खाने का, यानी कि आइसक्रीम खाने का मैं तिरस्कार करता हूँ, बहुत बेकार चीज़ है। तो स्कॉन मतलब क्या हो जाएगा? तिरस्कार करना, कंटेम्प्ट। अगला है हमारा फ्लटर। फ्लटर कैसे याद किया था? फ्लूटर याद हमने याद किया था फ्लू से। तो फ्लू से जब फ्लू हो जाएगा तो क्या होगा? कांपेगा व्यक्ति, क्योंकि उसे बुखार हो जाएगा, बुखार में ठंड तो लगती है और ठंड में क्या करेगा? कांपेगा। तो फ्लूटर मतलब कर रहा है, फ्लू में क्या कर रहा है? फ्लूटर कर रहा है, यानी कि कांप रहा है। अगला हमारा प्रोलिफरेट। प्रोलिफरेट मतलब क्या होता है? प्रोलिफरेट मतलब होता है किसी चीज़ की प्रचुर मात्रा, प्रचुर, प्रचुर मात्रा मल्टीप्लाई हो जाना, है ना। तो इसे हमने याद किया था प्रॉफिट से, है ना। तो प्रॉफिट यानी कि, अ, मतलब प्रॉफिट को क्या कर दो, बहुत ज़्यादा मल्टीप्लाई कर दो, उसकी, उसकी प्रचुर मात्रा में उसे कर दो, है ना। इसे हमने ऐसे याद किया था। अगला हमारा रेमिनेंट्स। रेमिनेंट्स हमने किसे याद किया था? रेमिनेंट्स की हमारी ट्रिक थी राम से हमने याद किया था, राम जी से, है ना। तो हमें अयोध्या में राम जी के क्या मिले हैं? रेमिनेंट्स मिले, तभी तो हमने जाना कि अयोध्या में राम जी का शासन था। तो राम जी के हमें कहाँ क्या मिले हैं? रेमिनेंट्स मिले हैं, यानी कि अवशेष मिले हैं। अगला हमारा बेनिवोलेंट। बेनिवोलेंट मतलब क्या होता है? परोपकारी या फिर काइंड हम कह सकते हैं। और हमने इसे कैसे याद किया था कि वैन में, वैन के ऊपर बैठ बैठ कर व्यक्ति क्या बजा रहा है? वोइल, वोइलन बजा रहा है। और वो जो, वो, वो कैसा व्यक्ति है? वो है परोपकारी व्यक्ति, ऐसा हमने इसे याद किया था। मैं छोटा छोटा मतलब आपको एक बार, अ, रिकॉल करा रहा हूँ, ऐसा नहीं पूरा, अ, डिस्क्राइब कर रहा हूँ। सोमवार मतलब क्या होता है? सोमवार मतलब होता है उदास। सब सोमवार, संडे के बाद सोमवार को क्या हो जाते हैं? सब सोमवार हो जाते हैं, उदास हो जाते हैं।
अगला कंटेम्पलेशन। कंटेम्पलेशन मतलब क्या होता है? कंटेम्पलेशन मतलब तो ऑब्जर्वेशन करना, चिंतन करना। और ये सब ऑब्जर्वेशन या चिंतन वगैरह ये कहाँ पर किया जाता है? टेंपल में किया जाता है। तो टेंपल में क्या हो रहा है? कंटेम्पलेशन हो रहा है, यानी कि ऑब्जर्वेशन हो रहा है, चिंतन हो रहा है। हमारा फिर है इन्फ्यूरिएट। इन्फ्यूरिएट मतलब क्या होता है? गुस्सा दिलाना। और फेरी वालों को बार्गेनिंग करके क्या मत करो, इन्फ्यूरिएट मत करो, ठीक है। अगला है ट्रोमा। ट्रोमा मतलब होता है आघात। अब यमुना में मतलब यमुना, आप दिल्ली गए और वहाँ पर आपने यमुना देखी, इतना पोल्यूशन था उसमें, तो आपको क्या लगा उससे? ट्रूमा लगा, आघात लगा, ठीक है। अगला हमारा कन्फिस्केट। कन्फिस्केट मतलब होता है जब्त करना। तो मैंने कहा कौन सी केट को कॉन्फिस्केट कर रहे हो, है ना। तो इस तरीके से हमने इसे याद किया था। तो I hope आपको सारे वर्ड ये रिकॉल हो गए होंगे, और नहीं भी हुए हैं तो कोई बात नहीं, आप इस वीडियो को ही दोबारा देख लीजिए, देन आपको सारे वर्ड याद हो जाएंगे। तो आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। और एक चीज़ और, अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए, पीडीएफ चाहिए तो आप हमें बताइए कमेंट करके, हम आपको इसकी पीडीएफ टेलीग्राम में दिलवा देंगे, ठीक है। अगर ज़रूरत है तो, नहीं है तो कोई बात नहीं, लेकिन चाहिए तो बताइए, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, और चैनल की घंटा ज़रूर दबा दबा दीजिएगा, क्योंकि उससे क्या है कि आपको वीडियो के सारे नोटिफिकेशन मिल जाया करेंगे। वैसे बारह बजे हमने सीरीज़ चलाई हुई है, सुबह बारह बजे आपको ये वोकेबलरी क्लासेस मिल मिलेंगी, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं, मिलेंगे अगले दस वर्ड के साथ। धन्यवाद।